वेलकम तो अरान इंटर्टेन में तरह आज हम लोग बात करेंगे जोवेनल जस्टिस जो की ओरियन शोव यह आपको नेट्फ्रीस पर देखने मिलता है इसमें टूडल दस एपिसोड से जिसके हरेके एक एपिसोड अल्मोस्ट एक घंटे के और यह आपको इंगलिश और पर देखने मिल जाता है तो हमें हमें नजर आती है जुवेनल कोड की जज़ शीम यूंशुक जो की बिलीफ करती है जितनी भी नावाली की जो क्राइम करते उनको भी वही सजा मिलना चीज जो एडल्ट को मिलती है ऐसे में इस शो में आपको अलग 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 केसे देखन अलग एक घंटे के होते हैं लेकिन यहां पे अगर इस प्रटगुलर शो को देखो तो उनके जो एपिसोड से वह हमको जरु से यदा ऐसे लग खीचे गए मतलब वह एपिसोड 45 मिनिट जाए 50 मिनिट में भी खातम हो सकते थे लेकिन फिर भी उनको एक घंटे से जादा की जो कि मुझे थोड़ी से अजब लग भी ती शो का जो दूसरा नेगेटी पॉइंट है वह है ड्रामिटाइशन यानि के हर एक एपिसोड में आपको कुछ ना कुछ इमोशनल चीज़े देखने मिलीगी लेकिन वह इमोशनल चीज़े एक वक्त आने पर वह इमोशनल चीज करी तो वह थोड़सा जाद हो जाता तीसरा पॉइंट है वह है इसकी जर्ज शीम उन्शुक खुदी दुकि या दुनिया में जितने भी जर्जेस है आप लोग ऐसा मान के चल सकते हैं जर्ज लोग खुश से इनलेस्टिकेटे नहीं करते हैं इतना घुस के हरे के इसको सॉ इतने खतरना कि एक वक्त में तो भाई आपकी रूख आप जाए और आज एसा वक्त आगया है जहाँ पर नावालिक बच्चे वह लोग इस तरह के क्राइम करते हैं कि आदमी की सोच भी वहां तक जाने सकते हैं और उन क्राइम की सजा उनको इसे लिए नहीं मलती कि वह लोग नावालिक है तो मैं करेक्टर की बात को तो यहां पर ज्यादा करेक्टर को है लेकिन हरे क्रेक्टर को बहुत अच्छी तरह से लिगा स्पेशली सीम यह उन्शोग उसको जिस तरह से बताया और जो चीजी उ वह पॉलिटे के लिए काफी करेक्ट लगते आज करके महाल में ऐसी चाहिए और सपेशली इंडिया में भी ख्यांगे सही चाहिए कि सिनमेटर क्राफी अच्छी बीजियम अच्छा है डियरेक्शन मुझे बहुत चलागा और एक्टर के परफोर्मेंस की बात करो तो हर एक एक्टर ने अपने इससे लोगों को बहुत अच्छी तनसे बाए चाहिए वो टीनेजर्स हो या एडल्ट हो मदा आता देखने के लिए उनका परफोर्मेंस में चीज जो मैं आपको बताना भूलकर कि शो में जो इमोशनल टश डाला है जैसे कि मैंने नेगेटिव पॉइं अच्छी अगर आपनों देखना चाहो तो अबस मिलते नेक्स वीडियो में चिल्देर बाए